श्री शिवाय नमस्तुभ्यं हर हर महादेव। पूजनीय पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताया गया पंद्रह जनवरी मकर संक्रांति के दिन किन चीज़ों का गुप्त दान देना ज़रूरी है, वो सब चीज़ें मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। पूरे वर्ष में एक ही दिन ऐसा आता है जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है, जिसे मकर संक्रांति कहते हैं, और इस बार मकर संक्रांति पंद्रह जनवरी को ही है। कुछ लोग कहते हैं कि पूजा का ये क्रम होता है, कि सूर्य उत्तरायण का ये क्रम होता है, कि तिली के लड्डू का क्रम होता है। आप स्कंद पुराण उठाओगे तब उसमें आपको साफ साफ पता चलेगा कि मकर संक्रांति के क्रम को पढ़ोगे तभी आप समझ पाओगे। पूरे वर्ष में एक ही दिन ऐसा होता है जब शिव और नारायण मिलते हैं। आज भी हिंदू धर्म में ये क्रम है कि तिल के लड्डू के तिल के लड्डू में गुड़ का गुड़ क्यों मिलाते हैं। जब शंकर भगवान शंकर और भगवान नारायण एक ही दिन गंगा का स्नान करने गए थे, तब माता लक्ष्मी ने भगवान नारायण और भगवान शिव को स्नान करते हुए गुप्त रूप से देख लिया था। तब भगवान विष्णु ने तिरछी दृष्टि से माता लक्ष्मी को देखा और शंकर भगवान से कहा, भगवान नारायण, भगवान शंकर भगवान ने भगवान नारायण से कहा कि हमने माता लक्ष्मी को देख लिया है झांकते हुए और हमने उनको वर दे दिया है कि इनसे इनका नाम लक्ष्मी से गुप्त लक्ष्मी रहेगा। और मकर संक्रांति के दिन जो दर्शन करेगा, वो जो गुप्त लक्ष्मी का दान देगा, उसके घर में कोई बड़ी बीमारी प्रवेश नहीं करेगी। कैंसर, लीवर लीवर, किडनी जैसा कोई रोग भी इन घर में प्रवेश कर ही नहीं सकता। मकर संक्रांति के दिन एक लड्डू बनाया जाता है तिली और गुड़ का। उसमें आप एक का सिक्का, दो का सिक्का उसके अंदर फंसा दो और लड्डू को पैक कर, लड्डू को पैक करके किसी मंदिर में दान दे दिया जाता है। इसे गुप्त लक्ष्मी आती है। केवल मकर संक्रांति के दिन ही किया जाता है। मकर संक्रांति में कितनी चीज़ें दान करते हैं वो सब भी मैं आपको बता रही हूँ। गुरुजी ने बताया मकर संक्रांति में चौदह चीज़ों का दान देना चाहिए। अगर आपसे कोई पूछे सब चीज़ें कहाँ हैं, तो ये अग्नि पुराण में वर्णन है। जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है, उत्तरायण हो जाता है, उस छड़ी उस पल अगर चौदह बार आप भगवान शिव का, भगवान राम का, भगवान नाम के नाम का, नारायण भगवान के नाम का दान दे देते हो, तो उस दिन मकर संक्रांति, उस दिन चौदह उसके बाद अगर आप चौदह जीवों को भगवान नाम, भगवान राम के, भगवान शिव के, भगवान नाम, नारायण के नाम का जप करके चौदह जीवों को दान दे देते हो, उस दिन आपको किसी मंदिर में भगवान के, शंकर भगवान के देवपाल से या किसी की कि आपको परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं, आप डायरेक्ट भगवान से ही मिलोगे। और गुरुजी ने बताया किस चीज़ का दान देना चाहिए। वैसे तो संसार के लोगों के लिए अन्न का दान सबसे अच्छा है, अगर आप दे सकते हो तो अन्न का दान चौदह लोगों को ज़रूर दीजिए। हर हर महादेव।